देखिए fifteen number so that only and only one out of देखिए यहाँ पे कितने हैं? ये फाइव दिए गए हैं वैल्यूज इनमें से कोई एक ही डिविजिबल है फाइव से, ठीक है? अगर कोई ये डिविजिबल होता है तो बाकी नहीं होंगे, अगर ये डिविजिबल होता है तो ये सब बाकी नहीं होंगे, यही हमें प्रूव करना है। ऐसा क्वेश्चन हम लोग देखे थे पिछले वीडियोज में where n is any positive integer ठीक है? तो मैं यहाँ पर ले लेता हूँ ऐसे let n is any positive integer आपके क्वेश्चन में भी कह रहा है positive integer when n is divided by divided by five अगर हम इसमें फाइव से डिवाइड करते हैं, हमारा जो क्वेश्चन है, वह क्वेश्चन आता है क्वेश्चन आता है आपका क्वेश्चन क्यू ले लेते हैं एंड रिमाइंडर रिमाइंडर जो है हमारे पास आर मिलता है। तो यहाँ से हम लोग एन इक्वल टू में फाइव क्यू देखो ये फाइव है, फाइव क्यू प्लस आर लिख सकते हैं, और यहाँ आर जो होगा ज़ीरो से ग्रेटर और ज़ीरो का इक्वल भी होगा बट लेस देन होगा फाइव से, ठीक है। ये कैसे हुआ? तो by Euclid Euclid Euclid's Euclid's sorry इसको मैं क्लीन करके लिख देता हूँ, Euclid's Euclid's division division lemma से, ठीक है। चलिए, तो यहाँ आर का possible value zero one two three और फोर हो सकता है, ये ना होगा। तो यहाँ से एन का वैल्यू क्या क्या हो जाएगा, अगर आर के वैल्यूज इनको रखेंगे तो आपका फाइव क्यू मिलेगा और फाइव क्यू प्लस वन मिलेगा और फाइव क्यू प्लस टू मिलेगा और फाइव क्यू प्लस थ्री और फाइव क्यू प्लस फोर, ये ना इसके पॉसिबल वैल्यू होंगे। अब देखते हैं एक एक करके इनको। अब मैं पहला केस लेता हूँ, केस फर्स्ट, ठीक है। तो केस फर्स्ट में हम लोग ले लेते हैं कि n equal to five q, when n equal to five q. तो जब n फाइव क्यू के इक्वल है, जब n equal to five q हम लिख रहे हैं तो फाइव क्यू लिख रहे हैं यानी कि ये फाइव से डिविजिबल है ना जी। तो यहाँ पे लिख सकते हैं कि which is which is divisible by divisible by five, ये फाइव से डिविजिबल है, ठीक है, एन। अच्छा अब देखिए यहाँ एन प्लस फोर है, एन प्लस एट है, एन प्लस ट्वेल्व है और एन प्लस सिक्सटीन है। अब एन प्लस फोर की बात करते हैं। अगर मैं एन प्लस फोर की बात करूँ तो यहाँ हो जाएगा फाइव क्यू प्लस फोर, तो फाइव क्यू प्लस फोर आ गया। तो हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि n plus four, n plus four, इसमें रिमाइंडर बच रहा है, leaves remainder, leaves remainder, leaves remainder, कितना रिमाइंडर बच रहा है, four, when, when divided by, divided by five, five से डिवाइड करेंगे इसे तो हम लोग रिमाइंडर फोर बचेगा ना। तो यहाँ पे लिख सकते हैं कि n plus four, n plus four is not divisible by, divisible by five. अच्छा एन प्लस फोर हो गया। अब देखिए इसके बाद एन प्लस एट है, ठीक है। चलिए तो अब एन प्लस एट की बात करते हैं। तो एन प्लस एट की बात करेंगे तो एन के जगह हमें क्या रखना है, फाइव क्यू, तो ये फाइव क्यू प्लस एट हो जाएगा। आप इसे five q plus five plus three लिख सकते हो। इसमें से आप फाइव कॉमन करोगे तो यहाँ क्यू प्लस वन बचेगा और प्लस थ्री। तो आप देख लो यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल रहा है कि अगर एन प्लस एट इसमें हम लोग फाइव से डिवाइड करेंगे तो हमारा रिमाइंडर थ्री बचेगा। तो n plus eight leaves remainder, leaves remainder कितना, three when divided by, divided by, when divided by five, ठीक है। तो यहाँ पे लिख सकते हैं कि n plus eight is not divisible by, divisible by five. चलिए देख रहे हैं ना, नहीं हो रहा है। अच्छा एन प्लस एट के बाद एन प्लस ट्वेल्व और फिर एन प्लस सिक्सटीन है। चलिए मैं आप यहाँ एन प्लस ट्वेल्व की बात करता हूँ। तो एन प्लस ट्वेल्व की बात करें तो एन की जगह फाइव क्यू रखना है तो फाइव क्यू प्लस ट्वेल्व होगा। तो फाइव क्यू यहाँ पे हम लिख सकते हैं फाइव क्यू प्लस में टेन प्लस टू, यहाँ से अब हम लोग फाइव कॉमन कर सकते हैं तो यहाँ पे क्यू प्लस टू हो जाएगा और प्लस में टू। तो यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि इसमें आप फाइव से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर आपका टू बचेगा। तो यहाँ पे लिखेंगे n plus twelve leaves remainder, leaves remainder two when divided by, divided by five. तो हम लोग कह सकते हैं यहाँ पे कि n plus twelve is not divisible by divisible by five. चलिए अब n प्लस सिक्सटीन बचा ना, n प्लस सिक्सटीन को देख लेते हैं। तो फाइव क्यू रखेंगे तो फाइव क्यू प्लस सिक्सटीन हो जाएगा। तो अब हम इसे चाहें तो ऐसे भी तो लिख सकते हैं, five q plus fifteen plus one. तो इसमें से आप फाइव कॉमन करोगे तो क्यू प्लस कितना बचेगा आपका, थ्री और प्लस वन। तो इसमें रिमाइंडर वन बचेगा जब फाइव से डिवाइड करेंगे। तो लिखेंगे कि n plus sixteen leaves remainder, leaves remainder कितना, कितना रिमाइंडर बचेगा, तो one when divided by, divided by five. तो हम लोग कह सकते हैं यहाँ पे कि n plus sixteen is not divisible by, divisible by five. तो हम लोग यहाँ पे यही ना निकल रहा है कंक्लूजन, हम लिख सकते हैं कि दस n is divisible by five, divisible by five, but, but n plus four, n plus eight, n plus twelve and n plus sixteen are not divisible by, divisible by क्या हो जाएगा, फाइव। तो हमने एक केस ही लिया है, अभी सोचो अभी इसमें कितने सारे केस होंगे। आप एक केस लिए हो, अभी इसमें और इसमें चार केसेस है। चलिए एक और केस को हम लोग देख लेते हैं फाइव क्यू प्लस वन को लेकर। चलिए हम लोग नेक्स्ट केस लेते हैं, केस नंबर टू ले लेते हैं। व्हेन एन इक्वल टू जो है वह आपका फाइव क्यू प्लस वन हो, है ना, इसी को एक चेक कर लेते हैं। तो हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ n five q plus one है, यानी कि अगर मैं एन की बात करूँ तो ये फाइव से डिवाइड करने पे वन रिमाइंडर बचेगा। तो लिख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पे लिख सकते हैं ना, क्या लिख सकते हैं जी, तो यहाँ लिख सकते हैं कि n leaves remainder, n leaves remainder, leaves remainder one when divided by, divided by five. तो यहाँ लिख सकते हैं therefore n is not divisible by five. चलिए अब इसमें हम लोग देखते हैं n प्लस फोर था, तो यहाँ n के जगह पे हमें फाइव क्यू प्लस वन रखना है और प्लस में फोर, तो ये आ जाएगा फाइव क्यू प्लस फाइव। यहाँ से फाइव कॉमन हो जाएगा तो क्यू प्लस वन बचेगा ना, तो फाइव इंटू में क्यू प्लस वन, तो ये तो फाइव से डिविजिबल है ना, तो लिख सकते हैं इसी में कि which is, which is divisible by, divisible by divisible by five, ये फाइव से डिविजिबल है। अच्छा इसके बाद था आपका n प्लस एट तो यहाँ पे रखोगे फाइव क्यू प्लस वन तो प्लस में आपका एट हो जाएगा तो फाइव क्यू प्लस नाइन बचेगा। अब five q plus five plus four लिखोगे तो यहाँ से फाइव कॉमन होगा, क्यू प्लस वन बचेगा और प्लस में फोर, तो यहाँ डिवाइड करेंगे फाइव से तो रिमाइंडर फोर बचेगा। तो हम लोग लिख सकते हैं कि n plus eight leaves remainder leaves remainder क्या four when divided by divided by five. ठीक है, तो यहाँ पे हो सकता है ना कि n is n plus eight is sorry not divisible by divisible by five. चलिए अगला देखते हैं n प्लस ट्वेल्व की, तो five q plus one plus twelve, तो यहाँ देखो फाइव क्यू प्लस कितना आ जाएगा यहाँ पर थर्टीन। आगे सॉल्व करते हैं तो मैं इसे ऐसे लिख सकता हूँ five q plus ten plus three, यहाँ से फाइव कॉमन होगा तो यहाँ q plus two plus three, यहाँ तीन थ्री रिमाइंडर बचेगा ना, तो यहाँ पे लिखेंगे कि n plus twelve leaves remainder remainder three when divided by divided by five. तो हम लोग लिख सकते हैं कि n plus twelve is not divisible by divisible by five. चलिए अगला देखते हैं n प्लस सिक्सटीन, ये ना था, तो फाइव क्यू प्लस वन रखोगे और प्लस में सिक्सटीन है तो आपका फाइव क्यू प्लस सेवेंटीन हो जाएगा। तो हम इसे फाइव क्यू और प्लस में फिफ्टीन प्लस टू लिख सकते हैं। यहाँ फाइव कॉमन करोगे तो क्यू प्लस में थ्री प्लस टू, तो यहाँ तो टू रिमाइंडर बचेगा जब फाइव से डिवाइड करेंगे तो n plus sixteen leaves leaves remainder leaves remainder two when when divided by divided by five. तो यहाँ पे लिख सकते हैं कि n plus twelve n plus twelve is not divisible by divisible by five. तो हम लोग यहाँ पे क्या देखे हैं कि इस सेकंड में क्या देखे हैं, तो हमने यहाँ पे देखा है, यहाँ लिख सकते हैं कि दस n plus four is divisible by divisible by is divisible by 5 but n n plus 8 n plus 12 and n plus 16 are not divisible by divisible by क्या हो सकता है? फाइव तो हम लोग ऐसे ही केस और भी ले सकते हैं। ऐसे मैं लिख देता हूँ सो ऑन है ना? ज़्यादा मैं नहीं निकालूँगा। अब कितना केस निकालेंगे? बहुत लंबा क्वेश्चन हो जाएगा। तब तो सारे केस को नहीं निकालेंगे सिमिलरली आप लिख देना। तो हम लोग लिख सकते हैं कि हेंस हेंस यहाँ पे क्या लिख देंगे कि hence only one and only one ऐसे कर देते हैं। One and only one only one out of out of n n plus four n plus eight है ना n plus twelve n plus twelve और एक और था एन प्लस सिक्सटीन भी है ना n plus twelve and n plus sixteen is divisible by divisible by 5 where where n is any positive integer any positive integer positive integer. ठीक है? क्लियर हो गया? तो इस वीडियो को यहीं पे एंड कर देते हैं। नेक्स्ट वीडियो में आगे क्वेश्चन को देखेंगे। आपको हमारे तीन चैनलों को सब्सक्राइब करना होगा। पहला है पाथ फाइंडर क्लासेस छपरा। दूसरा है आपका भारती भवन रविकांत सर। भारती भवन रविकांत सर। रविकांत सर। और तीसरा चैनल है रविकांत सर के नाम से। तीनों चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएँगे और इससे रिलेटेड नोट्स के लिए गूगल पे जाकर सर्च करेंगे W W W dot Ravikant sir dot in. और यहाँ पर जाकर आप सभी क्लासेस के नोट्स और उनके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं। इंस्टाग्राम और फेसबुक पे पाथ फाइंडर क्लासेस छपरा को लाइक एंड फॉलो करना नहीं भूलेंगे।